सवर्ण समाज में सबसे ज़्यादा एग्रेसिव कौन है जातिवाद को लेकर?
आ, किसी पर्टिकुलर जाति को नहीं कह सकते हैं, ये एक मानसिक रोग है जो अपने आप को ऊंचा बताने के लिए कोशिश की जाती है। तो उस मानसिक रोग को स्वर्ण समाज की जो जातियां हैं उन्हें कम करना पड़ेगा।
टीवी अखबार देखेंगे तो कहा जाता है कि बिहार, यूपी, महाराष्ट्र में जातिवाद है, जबकि जातिवाद के खिलाफ वहाँ लड़ाई है। सोशल जस्टिस बहुत आगे आ चुका है वहाँ। MAYAWATI, कर्पूरी ठाकुर, लालू यादव जैसे लोग मुख्यमंत्री बन चुके हैं, रामसुंदर दास जैसे लोग मुख्यमंत्री बन चुके हैं, महाराष्ट्र में सिंधी जैसे लोग मुख्यमंत्री बन चुके हैं। उन राज्यों में जहां लंबे समय तक सिर्फ BJP, CONGRESS, CONGRESS BJP रही है, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, यहाँ सबसे ज़्यादा जातिवाद अपने चरम पर है। मेरे साथ राजस्थान के एक ओबीसी के समाज सेवी हैं, ओबीसी अधिकार मंच, ओबीसी अधिकार मंच के नेता हैं। उनसे समझेंगे कि ओबीसी जो जातिवाद में राजस्थान की अगर खासकर बात करें, इस देश में देखा गया कि जो शहरों में जातिवाद है उसमें सवर्ण समाज की भागीदारी है। Media, judiciary, college, university, bureaucracy में जातिवाद सवर्ण समाज करता है। लेकिन जो ग्रामीण जातिवाद है, जो जो जातीय हिंसा है, उसमें ओबीसी की कम्युनिटी ज़्यादा शामिल है। राजस्थान में क्या है उस पर समझेंगे। आप कहाँ से हैं सर राजस्थान में, नाम बता दीजिए।
हाँ, डॉक्टर नरेश पटेल, राजस्थान के बांसवाड़ा जिले से हूँ और ओबीसी अधिकार मंच संयोजक हूँ।
तो राजस्थान में राजाओं का एक राजाओं वाली परंपरा रही, अभी क्या स्थिति है जातिवाद की?
बिल्कुल, राजस्थान में जातिवाद और ऊंच नीच वाली व्यवस्था आज भी है जो पहले थी, लेकिन लोकतंत्र स्थापित होने के बाद उसमें कमी आई है, लेकिन अभी भी काफ़ी हद तक है।
तो शेड्यूल कास्ट के साथ अन्याय है, आदिवासियों के साथ अन्याय है, या वो पिछड़ों के साथ भी अन्याय है?
आ, सभी आ, के साथ अन्याय है। आ, पिछड़ों के साथ थोड़ा कम है क्योंकि वो वर्ड
पिछड़ों में मतलब कौन सी कम्युनिटी ज़्यादा है वहाँ? जाट, गुर्जर,
पिछड़ों में और पूरे राजस्थान के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो जाट और गुजर ये अच्छी संख्या में है। और ये हाँ, सैनी है, पाटीदार है, कलाल है, सुवाल का है, कंसारा है, सोनी है, बहुत सारी जातियां हैं जो अच्छी संख्या में है।
सैनी,
उनके साथ उत्पीड़न कम है क्योंकि वो आर्थिक रूप से भी सशक्त हुई है।
तो वो लोग ग्रामीण इलाकों में उत्पीड़न में शामिल हैं, उत्पीड़क हैं, वो वो भी शेड्यूल कास्ट पर अत्याचार करते हैं।
आ, कुछ हद तक कह सकते हैं वो भी आ, इसमें जातिवाद व्यवस्था में शामिल है, आ, जातिवाद उत्पीड़न में शामिल है। और मैं ओबीसी अधिकार मंच उसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए काम कर रहा है।
सवर्ण समाज में सबसे ज़्यादा एग्रेसिव कौन है जातिवाद को लेकर?
आ, किसी पर्टिकुलर जाति को नहीं कह सकते हैं, ये एक मानसिक रोग है जो अपने आप को ऊंचा बताने के लिए कोशिश की जाती है। तो उस मानसिक रोग को स्वर्ण समाज की जो जातियां हैं उन्हें कम करना पड़ेगा। और मेरे काफ़ी मित्र हैं स्वर्ण समाज से भी, तो वो जब हम साथ में बैठते हैं तो ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन ये कह सकते हैं कि उन स्वर्ण जातियों में कुछ समाज हैं और कुछ लोग हैं, एक प्रतिशत है और जो पुरानी जो आज़ादी से पहले से जो परंपरा चली आ रही है जातिवाद वाली, उसको कैरी ऑन कर रहे हैं, जो आज लोकतंत्र के लिए खतरा है।
सबसे ज़्यादा पीड़ित कौन है वहाँ? आदिवासी में मीना समुदाय भी बहुत है, भील भी हैं, शेड्यूल कास्ट भी हैं, सबसे ज़्यादा पीड़ित कौन है वहाँ?
ये मैं कह सकता हूँ जिन जो संख्या बल में ज़्यादा हैं, जैसे ट्राइब दक्षिण राजस्थान में आप देखोगे तो आदिवासियों के साथ शोषण पहले होता था, अब नहीं होता, क्योंकि वो आदिवासी वहाँ पर संगठित हो रहा है। जहाँ पर एस सी ज़्यादा हैं वहाँ पर संगठित रूप से, जहाँ पर जिन ब्लॉक्स में कम है, जिन एरिया में एस सी और एस टी कम है, वहाँ पर उनके साथ उत्पीड़न ज़्यादा हो रहा है। तो संगठन में शक्ति होती है उस चीज़ को एस टी एस
राजपूत वहाँ ज़्यादातर राजा रहे हैं, रियासतें रहे हैं उनकी, क्या वो कम्युनिटी ज़्यादा एग्रेसिव है वहाँ?
राजपूत
करनी सेना जैसे संगठन है।
करनी सेना जैसे संगठनों के बारे में मुझे जानकारी नहीं है, और करनी सेना आ, केवल जातिगत आधार पर बना हुआ एक संगठन है, और जो राजस्थान है वो जाति से ऊपर है। राजस्थान जो वीरों की भूमि रहा और राजस्थान देश के सैनिक देता है, और मेरे लिए तो गर्व की बात है कि ओबीसी वर्ग से बहुत सारे सैनिक देश की सेवा करते हैं, जो किसी जाति की सेवा नहीं करते हैं, जाति की रक्षा नहीं करते, वो तिरंगे की रक्षा करते हैं। और जाति को लेकर जो कहें तो राजस्थान में एक बहुत गलत कदम ज़रूर उठा है, विप्र कल्याण बोर्ड बना है जो केवल ब्राह्मणों के कल्याण के लिए बना है। तो मेरे ख्याल से राजस्थान में
कितनी आबादी है ब्राह्मण समाज की वहाँ?
ये तो ब्राह्मण समाज को मांग करनी चाहिए, और उस हिसाब से मैं देखूं तीन से पाँच प्रतिशत पूरे देश में,
नहीं, आबादी कितनी है उनकी? और सवर्ण समाज टोटल मिला दे तो
टोटल मिला के बारह से पंद्रह प्रतिशत पूरे देश में।
बस।
हाँ बिल्कुल।
और ओबीसी?
ओबीसी राजस्थान की बात करें तो लगभग साठ प्रतिशत और देश में लगभग सत्तर प्रतिशत के आसपास है।
राजस्थान की बात कर रहा हूँ।
राजस्थान में साठ प्रतिशत है।
और शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब मिला दे तो?
हाँ, शेड्यूल्ड कास्ट लगभग साढ़े सत्रह प्रतिशत, अट्ठारह प्रतिशत है, और एस टी साढ़े बारह तेरह प्रतिशत है।
तो ओबीसी की जातियां भी जातीय हिंसा में शामिल है।
हाँ, कुछ जातियाँ हैं, बिल्कुल मैं उस चीज़ को स्वीकार करता हूँ।
और अच्छा, ओबीसी शिकार है कि नहीं जातीय हिंसा का सवर्णों द्वारा?
ओबीसी भी शिकार है, ओबीसी भी शिकार है। ओबीसी समझ नहीं रहा है कि हमारा दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है। और हम तो ये कहते हैं कि एस टी एस सी जो है हमारा संवैधानिक भाई है, और संवैधानिक भाई के साथ हमें खड़ा होना चाहिए। उनके संवैधानिक जो अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, मानवता का जो उल्लंघन हो रहा है, सामाजिक न्याय का जो उल्लंघन हो रहा है, उसमें ओबीसी को हर वर्ग के साथ खड़ा होना चाहिए। अगर जनरल के साथ भी अगर कहीं गलत होता है तो वहाँ भी खड़ा होना चाहिए।
पॉलिटिकल लिहाज से देखें तो CONGRESS BJP लगातार वहाँ रही है, उसमें सबसे ज़्यादा हालत कब खराब होती है?
दोनों पार्टियों में कह सकते हैं, लेकिन जब उत्पीड़न किसका हो रहा है उसके ऊपर होता है। जैसे अभी जालोर वाली घटना हुई है तो इसमें एससी समाज का हुआ, भाजपा के टाइम भी होती है। तो कहीं ना कहीं यह है कि किस विषय को उठाया जाता है, जिस विषय को उठाया जाता है तो उस पर तो कंपनसेशन मिल जाता है, हो जाता है। लेकिन बहुत सारे केसेस राजस्थान में ऐसे मैं मानता हूँ दोनों सरकारों में जो अनरिपोर्टेड होते हैं।
भारत में वो राज्य अभी भी जातिवाद से सबसे ज़्यादा बीमार हैं, ग्रस्त हैं, जहां लंबे समय से CONGRESS BJP, BJP CONGRESS का खेल चल रहा है। जिन राज्यों में रीजनल फोर्सेज रहे हैं, जहां सोशल जस्टिस की आवाज़ तेज हुई है, वहां स्थिति थोड़ी बहुत बदली है, लेकिन सबसे ज़्यादा इस देश में कोई विक्टिम है जातिवाद का तो वो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब है। उसके बाद पिछड़ों की बारी आती है और सांप्रदायिक स्तर पर मुसलमान पीड़ित हैं। वो कौन है जो सबसे ऊपर बैठ के ये सारा खेल खेल रहा है, उसकी पहचान आपको करनी पड़ेगी। मैं फिर कह रहा हूँ, बिहार, यूपी, महाराष्ट्र जैसे राज्यों में जातिवाद के खिलाफ लड़ाई है, इसलिए टीवी अखबार उसको जातिवादियों का राज्य कहता है। खेल बहुत उल्टा है, आपको समझना पड़ेगा। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरा नासिस के साथ shambhu KUMAR SINGH, National Dastak, दिल्ली।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।